नमस्कार मैं डॉक्टर सुमित गुपता सीनियर कंसल्टेंट पीडियेटिक्स मनिपाल हॉस्पिटल गाजियाबाद जैसा कि आप सब लोग जानते हैं कि अभी बच्चों में वाइरल इंफेक्शन का सीजन चल रहा है जिसमें हैं फुट माउट डिजीज भी कॉमन है तो साल से छोटे बच्चों में इंफेक्शन ज्यादा कॉमन होता है हाला कि हर साल इस सीजन में इसके केसे देखे जाते हैं लेकिन इस साल इसके नंबर ऑफ केसे थोड़े से जादा हैं इसके लक्षणों में हाथ-पैरों में रैश हो जाना और मुह में चाले हो जाना ज्याद कर सकते हैं एक बच्चे से दूसरे बच्चे में ये डारेट कॉंटेक्ट के थू होता है जिसमें की infected person के saliva से stool से और respiratory secretion से infection होने के chances जादा होता है infection होने के 3-5 दिन के अंदर symptom appear होते हैं जिसमें पहले fever होना एक-दो दिन के बाद मुह में छाले हो जाना और उसके एक-दो दिन के बाद हाथ-पेरों पे रेशेज हो जाना ज़ादा कॉमन है यह सिम्टम बच्चों में ज़ादा देखे गए as compared to adults क्योंकि adults इस age तक आते-आते इस viral से exposed हो चुके होते हैं Usually physical examination sufficient होता है इसमें किसी test की जरुवत नहीं होती यह एक self-limiting condition है जिसमें बच्चा 7-10 दिन में ठीक हो जाता है लेकिन अगर सिम्टम 10 दिन से ज़्यादा persist कर रहे हो या बच्चे को high grade fever हो या बच्चा बहुत कम खाए तो ऐसे में अपने डॉक्टर की सला जरूर ले home remedies में हम क्या कर सकते हैं तो sure करें कि बच्चा कुछ oral intake लेता रहे at least liquid लेता रहे जिससे की बच्चे का hydration maintain रहे इसमें बच्चों में चालो में मूँ के चालो में नमक लगने पर दर्द हो सकता है तो बच्चे को कोशिश करें हलका सा blend, हलका सा मीठा या हलका सा ठंडा चीज देने की कोशिश करें इससे बचाव के लिए हम क्या कर सकते हैं बच्चे का hygiene maintain रखें उसको और बच्चों के contact में आने से रोकें जिनको इस तरह का infection हो रहा है बच्चे को समझाएं कि अपने हातों को बार-बार मुँपे न लेके जाएं बच्चे को hand wash का ध्यान रखें और अगर बच्चे को infection हो गया है तो 5-7 दिन के लिए बच्चे को school न भेजें उम्मीद है hand food mouth disease के बारे में जो जानकारी दिये मैंने वो आपके लिए helpful रहेगी Thank you